Hello friends, welcome back to my channel RS video. तो देखो आज मैं लेके आई हूँ एक Bengali recipe लेके। तो इसको हम लोग पीठा बोलते हैं। तो देखो इस बहुत टेस्टी लगता है। ये देखो मैं पहले चावल भिगा के ना एक जगह में सुखाने के लिए आधा घंटा भिगाई थी, तो सुखाने के लिए रख दी हूँ। अभी उसको निकाल के मैं ग्राइंडिंग कर लूँगी। तो देखो मैं ग्राइंडर जार में थोड़ा सा चावल ली हूँ, इसको अंदर थोड़ा सा पानी डालूँगी। पानी डाल के मैं इसको ग्राइंडिंग कर लूँगी। तो देखो ग्राइंडिंग हो गया है। इसको मैं अभी एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। पहले से मैं करके रखी थी, इसके अंदर मैं निकाल लूँगी। तो इसको और थोड़ा सा पानी देके और नमक देके अच्छे से मिलाना है, ठंडा पानी ही देना है। तो देखो इधर मैं गैस के ऊपर दूध ली हूँ, दूध लिया तो इसको मैं बॉईल होने के लिए रख दिया हूँ। तो इसके अंदर मैं अभी डालूँगी नारियल। इसके अंदर मैं नारियल डाल दी हूँ। अभी मैं डालूँगी खजूर का गुड़। खजूर का गुड़ ये भी मैं अभी इसके अंदर डाल दूँगी। अभी थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, स्वाद के अनुसार नमक। और अभी एक खजूर का गुड़ भी मैं डाल देती हूँ। इसको अच्छे से मिला लेती हूँ। तो फ्रेंड्स इसको एक बार बना के खाइए फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी लगता है। तो देखो मैं जो चावल को रखी थी उसको मैं अभी बनाऊंगी। तो देखो उसके लिए मैं इस टाइप का एक ले लिया हूँ, ये ऑनलाइन में भी मिल जाता है। तो देखो इसको मैं गैस के ऊपर रखी हूँ गर्म करने के लिए। तो गर्म हो गया है। तो अभी मैं एक छोटा सा सूती का कपड़ा ली हूँ, वो सरसों तेल कटोरी में लिया। तो अभी आ, उसके अंदर मैं तेल डाल दूँगी, थोड़ा थोड़ा तेल लगा लूँगी। तो देखो मैं पूरा तेल लगा ली हूँ। अभी मैं बटर को इसके अंदर डाल दूँगी। तो देखो इस टाइप का आपको पतला बनाना है, ठंडा पानी दे के ही।
तो मैं अभी इसके अंदर डाल दूँगी। इसके अंदर मैं कुछ नहीं डाली हूँ, खाली वो चावल का आटा और नमक, और कुछ नहीं डाली हूँ। ज़्यादा गाढ़ा नहीं कि ज़्यादा पतला भी नहीं है। तो ये ढक्कन से मैं अभी ढक देती हूँ। इसको मीडियम में पकाना है, हाई भी नहीं कि लो भी नहीं। तो देखो फ्रेंड्स, ये हो गया है। तो इसको मैं थोड़ा अभी पलट देती हूँ। ये साइड भी थोड़ा सा होने देती हूँ। देखो इसको मैं और थोड़ा रहने देती हूँ। तो अभी इसको मैं अभी और जो दूध है ना उसके अंदर मैं अभी डालूँगी। तो देखो इसको मैं अभी दूध के अंदर डाल दूँगी। दोनों साइड पकाऊँगी। ये साइड ये पीठा को बनाऊँगी, इसको पीठा बोलते हैं, और उस साइड दूध को पकाऊँगी, धीमी आंच में दूध को पकाऊँगी। तो देखो फ्रेंड्स, इस टाइप का मैं सब पीठा को बना लेती हूँ। तो देखो फ्रेंड्स, सब पीठा को मैं बना ली हूँ। तो अगर आपको मेरा रेसिपी अच्छा लगे तो सब कुछ देखो सब बना लिया। तो अगर आपको मेरा रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना, और मेरा चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you.